एक महत्वपूर्ण चीज आ गया, जब मैं स्कूल में पढ़ता था उस समय में आ, क्रिकेट के बारे में जानना अनिवार्यता हो जाती थी। मेरे को समझ में नहीं आता था, मैं धीरे से मेरे मित्रों से दो तीन शब्द सीख लिया, spin, fast bowling, LBW, no ball, ऐसे जब चर्चा होता था मैं भी ऐसे दो तीन शब्द डाल के खुद की गुणवत्ता का परिचय देता था। मैं भी अनपढ़ नहीं हूं, मैं भी थोड़ा थोड़ा क्रिकेट के बारे में जानता हूं। मित्रों, आज भी ऐसे एक लहर आई है Technology का। मैं उस समय में जिस परिवेश में बढ़ के आया, शायद मेरे अज्ञानता में चल गया। भारत और Technology इस दोनों के जो अटूट संबंध है, भारत बाय डीएनए एक टेक्नोक्रेट्स की देश है। टेक्नोक्रेट्स होने के लिए जरूरी नहीं कोई अच्छे शिक्षण संस्थान में पढ़ना। भारत में टेक्नोक्रेट्स, मैं कह रहा हूं, जब बाय डीएनए, कब देखिए पिछले पंद्रह साल में भारत की बैंकिंग सिस्टम चेंज हो गया। कोई वो भी बैंक नहीं जाता है क्यू में खड़े होकर पैसा उठाने के लिए, सब अपने मोबाइल फोन पे ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। अपने पेमेंट्स की, यहां बैठे हुए हॉल में सारे लोगों की, बच्चे भी तो आज करने लगे हैं, पहले ई कॉमर्स में अपना परचेजिंग कर लेते, पिताजी को और माँ को बाद में पता चलता है कि फलाना चीज शॉपिंग हो गया, एंड वो भी टेक्नोक्रेट्स हैं। Technology के प्रति भारत में एक आकर्षण है। उस आकर्षण सिर्फ एक मनोरंजन के विषय नहीं रहना चाहिए। अभी जी ट्वेंटी की सम्मेलन हुआ, उस समय में जी ट्वेंटी की एक ऐप बनी थी। जी ट्वेंटी की व्यवस्था में लगे हुए सभी लोगों के पास वो ऐप को डाउनलोड करवाया गया था। तो हम लोगों के पास भी वो डाउनलोड हुआ ऐप था। हम एक बार जिस दिन रात को भोज हुआ <coughs> उसी दिन मैं और हमारे सहयोगी मंत्री आदरणीय अन्नपूर्णा जी दोनों एक ही टेबल पे थे, और हमारी टेबल पे चाइना के प्रतिनिधि भी थे दो, एक राज्य के मुख्यमंत्री उनके वहां आए थे, वो बैठे थे। तो चाइ-, चाइनीज लोगों को एक इंटरप्रेटर था साथ में, लेकिन हमने कहा रुको, तुम्हारी इंटरप्रिटेशन तुम वहीं जगह पे रखो, हमारी मोदी जी ने हमको एक दिया है आप में, हम तुमसे उसमें बात करते हैं। तो वो बैठे थे अन्नपूर्णा जी के पास में। अन्नपूर्णा जी उनको हिंदी में बोले, वो चाइनीज भाषा में उनको समझाया आप, वो चाइनीज में बोले, उसको हम लोग हिंदी और इंग्लिश में समझे। ये Technology की कमाल है। हम सब लोग अपने अपने इंस्टीट्यूशन में इस प्रकार के, मैं कभी कोई छोटे स्कूल में जाता हूँ, देखता हूँ Technology का कुछ ना कुछ कंपोनेंट हमारे टीचर्स अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए बना लिए हैं। उससे आगे तो और बहुत अनुवादिनी तक हम पहुंच चुके हैं। भाषिणी हमारी एजुकेशन इकोसिस्टम की प्रोडक्ट है। अभी मेरे को जगदीश कुमार जी कह रहे थे कि पहला आ, अमेरिका की शिकागो यूनिवर्सिटी में संस्कृत में पहला आ, कोई एक कोई एक विषय पे पीएचडी हुआ है, डॉक्टरल थीसिस हुआ है, संस्कृत में लिखा गया है, वो फिर अमेरिका में लिखा गया है। ये अभी आने वाले दिनों में इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मैं कभी-कभी सोचता हूं, जिस दिन भारतीय भाषा और Technology ये दोनों परस्पर दो तीन साल ठीक से घुल मिल जाएंगे, हम दुनिया की बाकी इकोनॉमी से कम से कम पचास साल आगे रहने वाले हैं, कम से कम पचास साल आगे रहने वाले हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसीलिए सरकार की जो भारतीय भाषा समिति की एक पहल है, एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी को इम्प्लीमेंट करते हुए आदरणीय भारत की प्रख्यात भाषा शास्त्री पद्मश्री चोमू कृष्ण शास्त्री जी को हमने इस काम पे आ, काम सौंपा है। उन्होंने कल्पना किया कि हम एक language for technology, language in technology, language through technology, fit language, language fit technology. जिस दिन लैंग्वेज और Technology की फॉर इन थ्रू की सही मेलजोल हो जाएगा, उस दिन जो ज्ञान कुंभ हमारा इतना इतना नया चीज हम लोगों के सामने वैल्यूज पे, विज्ञान पे, लिटरेचर में, गणित में, ये सारे इतने परिपूर्णता बन जाएगी। ज्ञान, भारतीय ज्ञान प्रवाह की इंडियन नॉलेज सिस्टम को हम आधुनिक समय में आज की आवश्यकता के साथ कॉन्टेक्चुअल कर पाएंगे। ऐसे विद्वानों को यहाँ बुलाया गया है। आने वाले दो दिनों में इस प्रकार की विमर्श आप करोगे जिसमें हम 21वीं सदी में, मित्रों, माननीय प्रधानमंत्री इन दिनों में एक बात कहते हैं, सौ साल पहले यानी बीस बीसवीं सदी में, बीसवीं सदी की जो तीसरा दशक था, भारत के लिए निर्णायक दशक था। उसी दशक में भारत की स्वतंत्रता संग्राम की नई ऊंचाई हुई, भारत में विज्ञान की नई आयाम जोड़ा गया, भारत की वाणिज्य में नया आयाम जोड़ा गया, जिसके कारण चौथे सदी दशक तक, तीसरे दशक से चौथे दशक तक आते आते भारत आजाद हो गया। ऐसे ही मित्रों, सौ साल के बाद मैं कह रहा हूं, इक्कीसवीं सदी के ये तीसरे दशक जिसमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति को क्रियान्वयन करने की हम सभी की दायित्व है। अगर राष्ट्रीय शिक्षा नीति को हम लोग भारतीय भाषा में, कभी-कभी सोचता हूं कि हमारी टैलेंट पूल की जो अब भी लिंक लैंग्वेज है प्राइमरी इंग्लिश, मेरे इंग्लिश से परहेज नहीं है, इंग्लिश से साथ कोई झगड़ा भी नहीं है, बैर भी नहीं है, लेकिन मैं इस विषय का विश्वासी हूं, जिस दिन यह सारा भारतीय लैंग्वेज के तहत जाएगी तब आज जितना टैलेंट पूल मेरे पास है उसकी मल्टीप्लायर हो जाएगा, मल्टीफोल्ड हो जाएगा। तब मेरे पोजीशन क्या होगा, उस आकर्षण में मैं जीता हूं, उस सपने के साथ मैं जीता हूं। आप इस विषय को दो दिन में विमर्श करोगे और आने वाले पचहत्तर दिन हम भारत में एक नया माहौल बनाएंगे, इसी विश्वास अपेक्षा के साथ फिर इस अधिवेशन को अनेक अनेक शुभेच्छा।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।